इस वीडियो में हमारे पास redmi का 13 5G है और आपको पता होना चाहिए आप इस फोन के वॉल्यूम डाउन बटन से फोन का कैमरा एप्लीकेशन ओपन कर सकते हो, जिसकी लॉक स्क्रीन होगी आपकी फोन की और आपको दो बार वॉल्यूम डाउन बटन प्रेस कर देना है तो आपका फोन का कैमरा एप्लीकेशन ओपन हो जाता है। आप इसको कैसे सेट कर सकते हो, कभी भी आपका फोन इस तरह से टेबल पर रखा होता है, टेबल पर रखे हुए फोन को जैसे ही पिकअप करोगे फोन का स्क्रीन ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। आप चाहें तो इस फीचर को भी ऑन कर सकते हो। इस फोन के अंदर साइड में फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है तो इस पर आप डबल टैप कर दीजिए, फोन का कैलकुलेटर ओपन हो जाएगा। आप चाहें तो इस फीचर को भी सेट कर सकते हैं। तो ऐसे ही बहुत सारे हिडन फीचर्स फोन के अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं, उनके बारे में आज इस वीडियो में आपको बताएंगे। वीडियो में जानेंगे इस फोन की top 65 plus tips and trick और कुछ अमेजिंग हिडन फीचरों के बारे में। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को बिना टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जब आप इस फोन के कंट्रोल सेंटर को ओपन कराते हो तो ऊपर से आपको फिंगर इस तरह से डाउन करनी पड़ती है और नीचे से आप चाहें तो इसको सेट कर सकते हैं, पर इस समय आपका नोटिफिकेशन जो ग्लोबल सर्च बार है वो ओपन हो जाता है। तो इसको सेट करने के लिए स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन कर लीजिए या सेटिंग आइकन पर क्लिक करने के बाद मोर पर क्लिक करके आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है swipe down on the home screen. इसके लिए आप यहाँ पे कंट्रोल सेंटर को सेलेक्ट कर दीजिए। अब किसी जगह से आपको डाउन कर देना है तो आपका फोन का कंट्रोल सेंटर ओपन हो जाएगा। इस फोन के अंदर मी यूआई का डायलर देखने को मिलता है, तो इस डायलर में आप अपने फोन की कॉल को रिकॉर्ड करा सकते हो, जिसमें कोई कॉल अनाउंसमेंट वगैरह नहीं सुनाई देता। तो फोन के डायलर को ओपन करने के बाद यहाँ सेटिंग आइकन पर क्लिक करके कॉल रिकॉर्डिंग पर क्लिक करके आप इस फोन में कॉल को रिकॉर्ड कर सकते हो। अब कॉल रिकॉर्डिंग आप सभी नंबर की भी करा सकते हो। यहाँ पर चाहे तो केवल उन नंबर की कॉल को रिकॉर्ड सेट कर सकते हैं जो नंबर सेव नहीं होंगे। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद अननोन नंबर के लिए ऑन कर दीजिए। अब आपकी केवल उन नंबर की कॉल रिकॉर्ड होगी जो आपने यहाँ पर सेव नहीं किए हुए हैं। कुछ नंबर को चाहे तो यहाँ पर क्लिक करके भी आप चाहे तो सेलेक्ट कर सकते हैं, इसकी ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्ड होती रहेगी। इस फोन के अंदर आपको बाय डिफॉल्ट में एपड्रॉइड सेट किया हुआ देखने को नहीं मिलता, स्टैंडर्ड मोड देखने को मिलता है। तो किसी को तो ये पसंद आता है, किसी को एपड्रॉइड पसंद आता है। तो यहाँ पे आप चाहें तो उसको भी चेंज कर सकते हैं। स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करने के बाद फिर से आपको सेटिंग आइकन पर क्लिक करके मोड पर क्लिक करना होगा। यहाँ होम स्क्रीन मोड पर क्लिक करने के बाद आपको एपड्रॉइड भी देखने को मिल जाता है। एक और फीचर आपको लाइट मोड का इस फोन में देखने को मिल जाएगा, चाहे तो आप उसको भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इस फोन के अंदर आपको कॉलिंग के काफी डिफरेंट फीचर देखने को मिल जाएंगे, जिनमें आप अपने हिसाब से बहुत कुछ सेट कर सकते हो। फोन के डायलर को ओपन करने के बाद सेटिंग आइकन पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपको इनकमिंग कॉल सेटिंग का फीचर देखने को मिल जाएगा। अगर आप फ्लिप टू साइलेंट रिंगर के लिए ऑन कर देते हो तो आप किसी भी नंबर पे फोन आ रहा है तो आप अगर फोन को इस तरह से पलट कर रख देंगे तो आपकी फोन की नंबर की कॉल म्यूट हो जाएगी। जो भी नंबर से कॉल आ रहा है तो आप इसको इस फीचर को यहाँ से ऑन करा सकते हैं। एक और यहाँ पर फीचर देखने को मिल जाता है, अगर आप इसको ऑन कर देते हैं तो फोन आपके फोन पर कॉल आ रहा है, जैसे आप फोन को पिकअप करोगे तो फोन का रिंग होता हुआ बंद हो जाएगा, स्पीकर आपका मतलब बंद हो जाता है। इस तरह से आप इस फीचर को भी ऑन करा सकते हैं। फोन के अंदर इंक्रीजिंग रिंगटोन का वॉल्यूम का फीचर भी मिल जाता है। इस फीचर को ऑन करने पर किसी भी नंबर से आपकी रिंगटोन हो रही है, मतलब बोल रहा है आपका फोन, तो पहले हल्के बोलेगा, जिसके बाद ऑटोमेटिक वो रिंगटोन लाउड होती जाती है।
फ्लैश वैन रिंगिंग का फीचर भी देखने को मिल जाएगा। फोन के अंदर जो फ्लैश लाइट देखने को मिलती है, आपसे कोई भी कॉल वगैरह आएगा तो आपका फोन रिंग भी होगा, साथ ही साथ आपकी फ्लैश लाइट है वो भी ब्लिंक होना ऑन हो जाती है। फोन के अंदर एक नीचे की साइड में और अच्छा फीचर देखने को मिल जाता है म्यूट फ्लैश रिंग का। अगर आप इस फीचर को ऑन कर देते हैं तो किसी भी अननोन नंबर से कॉल आता है आपके फोन पर, तो पहले तो उस नंबर की कॉल मतलब रिंग नहीं होगी, जिसको दूसरा वो व्यक्ति अगर कॉल करता है तब आपका फोन रिंग होना शुरू होता है। फोन के अंदर आपको app hide, ऐप लॉक जैसे सभी फीचर देखने को मिल जाएंगे। कभी भी फोन में ऐप लॉक सेट करना चाहते हो तो सिक्योरिटी नाम का फोल्डर स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगा। इसको ओपन करने के बाद यहाँ से स्क्रॉल करेंगे तो आपको हाइड ऐप्स का फीचर देखने को मिल जाएगा। इसके ऊपर क्लिक करके आप अपने फोन के ऐप्स को हाइड कर सकते हो। यह फीचर अगर यहाँ पर नहीं है तो आप इस तरह से ऊपर की साइड में कर दीजिए, यहाँ पर आपको देखने को ये मिल जाएगा। जिसके बाद आपको प्राइवेसी प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगा, जिसमें आप अपनी प्राइवेसी को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। ऐप लॉक आपको देखने को मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करके आप ऐप्स को लॉक भी कर सकते हो। फोन के अंदर बहुत डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आप स्क्रीनशॉट ले पाओगे। आप थ्री फिंगर से नॉर्मली स्क्रीनशॉट इस फोन में बना सकते हो। इसके अलावा फोन का जो वॉल्यूम डाउन बटन है इसके साथ पावर बटन आप एक साथ प्रेस कर देते हैं तब भी आप इस फोन में स्क्रीनशॉट को ले पाते हैं। फोन के अंदर आपको लॉन्ग स्क्रीनशॉट लेने का भी फीचर देखने को मिल जाता है। कभी भी लॉन्ग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो नॉर्मली स्क्रीनशॉट को क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल पर क्लिक करना पड़ेगा। ये ऑटोमेटिक स्क्रॉल होना शुरू हो जाएगा। आप अपने हिसाब से भी चाहें तो इसको इस तरह से स्क्रॉल कराकर सेव करा सकते हैं। फोन के अंदर आपको सर्कल टाइप स्क्रीनशॉट का फीचर भी देखने को मिल जाता है। आप अपने हिसाब से चाहें तो सेलेक्ट भी कर सकते हैं, फिंगर से भी स्क्रीनशॉट को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए स्क्रीन पर थ्री फिंगर से प्रेस एंड होल्ड करने के बाद आपको एरिया सेलेक्ट करने का ऑप्शन खुल जाएगा, जिसमें आप अपने फिंगर से एरिया को कुछ इस तरह से स्क्रीनशॉट के लिए सेलेक्ट कर सकते हैं, जिसमें एडिट ऑप्शन भी देखने को मिल जाएंगे, इनको भी सेलेक्ट कर सकते हैं। आप चाहें तो अपने फिंगर से स्क्रीनशॉट को सेलेक्ट कर सकते हैं, जिसके लिए आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर दीजिए। अब यहाँ पर सेलेक्ट कर देंगे तो आपको इस तरह का भी स्क्रीनशॉट देखने को मिल जाएगा, जो कि आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर पाओगे। तो आप जिस एरिया का स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं वो यहाँ पर इस तरह से भी सेलेक्ट कर सकते हैं। फोन में आप सर्कल टाइप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो इसके लिए भी आपको थ्री फिंगर से प्रेस एंड होल्ड करना पड़ता है। फिर इस आइकन पर क्लिक करके आप जिस साइड का स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं सर्कल टाइप, वो यहाँ पर आप इस तरह से बना सकते हैं। तो ये डिफरेंट फीचर आपको स्क्रीनशॉट के भी इस फोन में देखने को मिल जाते हैं। इस फोन के अंदर अपने फोटो या वीडियो को आप हाइड करना चाहते हैं कभी भी तो बहुत आसानी से कर सकते हैं। फोन की गैलरी को ओपन करने के बाद किसी भी फोटो या वीडियो को हाइड करने के लिए इसके ऊपर लॉन्ग टाइम प्रेस करके रखिए। यहाँ आपको देखने को मिलेगा ऐड टू एल्बम, इसके ऊपर क्लिक करना है। जिसके बाद प्राइवेट एल्बम के लिए आप इसको सेलेक्ट कर दीजिए, आपका ये फोटो हाइड हो जाएगा। जिसके बाद आप कोई भी प्राइवेसी लॉक वगैरह यहाँ पर सेलेक्ट कर दीजिए। अब आपको यहाँ पर एम आई अकाउंट साइन इन करना है तो वो कर सकते हैं, नहीं तो डायरेक्टली किसी भी फोटो वगैरह को आप हाइड कर पाओगे। आप इस फोन की स्क्रीन पर दो एप्लीकेशन को एक साथ यूज करना चाहें तो बहुत आसानी से कर सकते हैं। किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद उस दूसरे एप्लीकेशन को भी ओपन कर लीजिए जिसको आप इस फोन में दो ऐप के लिए यूज करना चाहते हैं, मतलब दो एप्लीकेशन एक साथ यूज करना चाहते हैं। जिसके बाद रीसेंट बटन को प्रेस कीजिए, उस एप्लीकेशन के ऊपर लॉन्ग टर्म प्रेस करके यहाँ पर आपको स्प्लिट स्क्रीन का फीचर देखने को मिल जाएगा। फिर किसी दूसरे एप्लीकेशन को आप इस तरह से ओपन करा सकते हैं। अब दो एप्लीकेशन एक साथ यूज आप कर पाओगे। यहाँ क्लिक करके किसी एक एप्लीकेशन को ज्यादा एरिया में यूज करना हो यहाँ पर आप वो भी कर सकते हो, या फिर आपको यहाँ पर चेंज करना हो, जैसे कि आपको यहाँ पर इस तरह से इसको चेंज करना है तो यहाँ पर क्लिक करके आप इसको बीचों में स्विच कर सकते हैं। एक एप्लीकेशन को ज़्यादा एरिया में यूज करने के लिए इस तरह से क्लिक करके ज़्यादा एरिया में भी एक ऐप को आप ला सकते हैं।
फोन के अंदर आपको यहाँ पे फ्लोटिंग विंडो का फीचर भी देखने को मिल जाता है। किसी भी एप्लीकेशन को फ्लोटिंग विंडो के अंदर यूज करने के लिए पहले एप्लीकेशन को ओपन करके रीसेंट बटन पर जाने के बाद इसी तरह से लॉन्ग टाइम प्रेस करना होगा। इस आइकन पर क्लिक करने के बाद अब आप इस ऐप को इस तरह से यूज कर पाओगे, जिसमें आप बाद में चाहें तो इस तरह से क्लिक करके इसको रिसाइज कर सकते हैं। साइड में क्लिक करना चाहें तो इस तरह से इसे पॉपअप में भी सेट कर सकते हैं। फोन में कभी भी आपको ऐसा टाइम देखने को मिले कि आपको तीन एप्लीकेशन एक साथ यूज करने हो तो इस फोन में आप वो भी कर सकते हो, जिसके लिए आपको पहले किसी भी एक एप्लीकेशन को फिर से ओपन करना पड़ेगा, फिर से रीसेट पर जाना पड़ेगा। अब लॉन्ग टाइम प्रेस करने के बाद आपको इस तरह से स्प्लिट स्क्रीन ऑन कर लेना है, फिर दूसरे एप्लीकेशन को ओपन करना है, फिर यहाँ पे जो भी एप्लीकेशन आपने ओपन कराया तो आप इसको भी ओपन कर पाओगे। तो यहाँ पर आप तीन ऐप को एक साथ एक्सेस कर सकते हो। आप इस फोन को जैसे ही पिकअप करोगे जो फोन का स्क्रीन है वो ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। आप इस फीचर को चाहें तो ऑन कर सकते हैं। फोन की सेटिंग में जाने के बाद लॉक स्क्रीन पर क्लिक करके यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा रेज टू वेक फीचर, इस फीचर को ऑन कर दीजिए। अब कभी भी फोन आपका रखा हुआ होता है इस तरह से टेबल पर, जैसे ही आप फोन को पिकअप करते हो फोन का जो स्क्रीन है वो ऑटोमेटिक अब ऑन हो जाता है। इस फोन के अंदर आप डबल टैप करके स्क्रीन को लॉक भी कर सकते हो, डबल टैप करके स्क्रीन को ऑन भी कर सकते हो। दोनों फीचर आपको यहीं पर देखने को मिल जाएंगे, जिसके लिए आप यहाँ से ऑन कर दीजिए। अब कभी भी आपको स्क्रीन लॉक है इसको ऑन करना है तो इस तरह डबल टैप करके आप स्क्रीन को ऑन करा सकते हो और इसी तरह स्क्रीन को आप ऑफ भी कर सकते हो। आप इस फोन की लॉक स्क्रीन से इस फोन का camera application volume down button से ओपन करा सकते हो, जिसके लिए आपको दो बार वॉल्यूम डाउन बटन प्रेस करना पड़ेगा। इस फीचर को ऑन करने के लिए फोन की सेटिंग में जाने के बाद लॉक स्क्रीन पर क्लिक कीजिए, जिसके बाद आपको यहाँ पर लंच कैमरा का फीचर देखने को मिल जाता है, जिसके लिए आप यहाँ से ऑन कर दीजिए। अब अभी कभी भी आपको कैमरा एप्लीकेशन ओपन करना है तो दो बार वॉल्यूम डाउन बटन को प्रेस कराकर फोन का कैमरा एप्लीकेशन आप ओपन कर सकते हो। इस फोन में आपको डुअल ऐप का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। कभी भी फोन में डुअल ऐप यूज करना चाहते हो तो फोन की सेटिंग में जाने के बाद यहाँ से स्क्रॉल करने पर आपको ऐप्स देखने को मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक कीजिए, यहाँ आपको डुअल ऐप का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। किसी भी एप्लीकेशन का डुअल ऐप बनाने के लिए यहाँ पे आपको वो देखने को मिल जाते हैं, इनमें से किसी का भी आप डुअल ऐप बना सकते हो। इस फोन के अंदर आपको स्पीड अप चार्जिंग का फीचर देखने को मिल जाता है, जिसमें आप अपने फोन की चार्जिंग स्पीड काफी गुना यहाँ पे बढ़ा सकते हो। इसके लिए आपको फोन की सेटिंग में जाने के बाद यहाँ से स्क्रॉल करना पड़ेगा, बैटरी ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है एडिशनल फीचर। सिंपल यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको स्पीड अप चार्जिंग वाले फीचर को ऑन कर देना है। अब कभी भी आप चार्जिंग को प्लग इन करेंगे तो आपका चार्जिंग स्पीड काफी हद तक यहाँ पे बढ़ जाता है। इस फोन में आपको वन हैंडेड मोड का फीचर भी देखने को मिल जाएगा। कभी भी आपको फोन वन हैंड से यूज करना हो तो फोन की सेटिंग में जाने के बाद यहाँ से स्क्रॉल कर लीजिए, आपको देखने को मिल जाएगा एडिशनल सेटिंग, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। वन हैंडेड मोड फीचर को पहले यहाँ से ऑन कर देना है। आप कभी भी फोन वन हैंड से यूज करना चाहते हो तो यहाँ पर इस तरह से क्लिक करके फोन को आप वन हैंड मोड पर ओपन करा सकते हो। अगर आप यहाँ पर जेस्चर नेविगेशन का यूज कर रहे होते हैं तो यहाँ पर जेस्चर की मदद से भी दिखाया जाएगा आप किस तरह से जेस्चर की मदद से आपको फोन वन हैंडेड मोड पर फोन ऑन करना है। आप इस फोन की लॉक स्टाइल को काफी डिफरेंट तरीके से स्क्रीन पर शो करा सकते हैं। फोन के अंदर बहुत सारे लॉक स्क्रीन स्टाइल आपको देखने को मिल जाएंगे जिनको आप चेंज कर पाओगे। तो फोन की सेटिंग में जाने के बाद लॉक स्क्रीन पर क्लिक करके यहाँ से स्क्रॉल करने पर लॉक स्टाइल देखने को मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। अब आपको बहुत सारे लॉक स्टाइल यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं।
जिनमें आप अलग तरीके अपना लॉक स्टाइल चेंज करा सकते हैं, जिसमें डिजिटल क्लॉक्स वगैरह आपको बहुत अलग अलग तरह की देखने को मिल जाएंगी, जो कि आप लॉक स्क्रीन के लिए यहाँ पे यूज कर सकते हैं। जिसके बाद अगर आप कस्टमाइज पर क्लिक करते हैं तो आप अपने हिसाब से जो भी टेक्स्ट वगैरह रहता है, इसका फॉन्ट्स वगैरह आपको चेंज करना है वो भी आप कर सकते हो किसी वॉलपेपर के साथ। इसका कलर चेंज करना है तो आपको कलर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आप कलर भी यहाँ पर चेंज कर पाओगे। बहुत डिफरेंट फीचर मिल जाते हैं जो कि आप अपने हिसाब से चाहें तो लॉक स्क्रीन को कस्टमाइज करके रख सकते हैं। इसके अलावा ऊपर की साइड में जो भी आपको स्टाइल देखने को मिलती है उनको भी आप चाहें तो कस्टमाइज कर सकते हैं। जो भी स्टाइल आपको कस्टमाइज करनी है, कस्टमाइज पर क्लिक करने के बाद अपना जो भी क्लॉक्स है उसको कस्टमाइज करना हो या फिर कोई भी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन वगैरह आप शो कराना हो वो भी आप यहाँ पर करा सकते हो। जब आप इस फोन के रिसेंट बटन को प्रेस करते हो तो यहाँ पे जो भी एप्लीकेशन देखने को मिलते हैं वो आपको वर्टिकल देखने को मिलेंगे, चाहे तो इन्हें आप हॉरिजॉन्टल में सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करने के बाद यहाँ पर सेटिंग आइकन पर क्लिक करने के बाद मोड पर जाना पड़ेगा। यहाँ इसके बाद आपको देखने को मिल जाता है अरेंज आइटम्स एंड रिसेंट, इसके ऊपर क्लिक करके आप हॉरिजॉन्टल सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो वर्टिकल सेलेक्ट कर सकते हैं। जब आप रिसेंट बटन को प्रेस करेंगे तो आपकी फोन की मेमोरी भी आपको स्टेटस शो हो जाएगा। इसके लिए आप इस फीचर को ऑन कर दीजिए। फोन का आपका रैम मेमोरी कितना यूज हो रहा है वो अब आप यहाँ पर देख सकते हो और यहाँ पर आप इस तरह से इनको चेंज भी कर सकते हो। आप इस फोन की स्क्रीन के लिए ट्रांजिशन इफेक्ट्स को भी सेट कर सकते हो। जब पेजेस को चेंज करोगे तो आपको ट्रांजिशन इफेक्ट्स देखने को मिल जाएगा। स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करने के बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा सेटिंग आइकन। इसके बाद ट्रांजिशन इफेक्ट्स पर क्लिक करने के बाद आप डिफरेंट तरीका ट्रांजिशन इफेक्ट स्क्रीन के लिए अप्लाई कर सकते हो, जो कि काफी डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पर इफेक्ट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। जो भी अच्छा लगता है उसको आप अप्लाई कीजिए, फिर इस तरह का आपको ट्रांजिशन इफेक्ट्स देखने को मिल जाएगा। इस फोन के अंदर आपको थ्री बटन नेविगेशन देखने को मिलते हैं, चाहे तो इन्हें यूज कर सकते हैं या फिर आप जेस्चर नेविगेशन का यूज करना चाहें तो इस फोन में आपको जेस्चर नेविगेशन का फीचर भी देखने को मिल जाता है। स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करने के बाद आपको यहाँ पर फिर से देखने को मिलेगा सेटिंग आइकन, इस पर क्लिक करके मोड पर क्लिक कीजिए। यहाँ आपको सिस्टम नेविगेशन का फीचर देखने को मिल जाता है, जिसमें आप जेस्चर का यूज करना चाहें तो जेस्चर पर क्लिक करके जेस्चर का यूज कर सकते हैं। अगर बैक बटन का यूज करना चाहते हैं तो बटन पर क्लिक करके आप बैक बटन का यूज भी कर सकते हैं। अगर आप इस फोन के अंदर जेस्चर का यूज करते हैं तो यहाँ पे आप ऐपों के बीच में स्विच भी कर पाओगे। जैसे कि आप यहाँ पर मैसेंजर के अंदर है, जिससे पहले जो भी एप्लीकेशन का आप यूज कर रहे हैं तो यहाँ पर क्लिक करके इस तरह से आप ऐपों के बीच में स्विच भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप किसी भी एप्लीकेशन के अंदर जाना हो, वापस जाना हो तो इस तरह से आप ऐप को स्विच भी कर पाओगे। इस फोन में आपको स्मार्ट साइड बार भी देखने को मिल जाता है, जिसकी मदद से जो भी एप्लीकेशन आप सेट किए हुए हैं कहीं से भी आप उन ऐपों को एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि सेटिंग में से किसी भी आपको व्हाट्सअप वगैरह, फेसबुक वगैरह को एक्सेस करना हो तो बहुत आसानी से आप उसको कर पाओगे। तो इसके लिए फोन की सेटिंग में जाने के बाद यहाँ से स्क्रॉल करने पर आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर एडिशनल सेटिंग, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको मिल जाता है फ्लोटिंग विंडो, इसके ऊपर आपको क्लिक करके साइड बार को यहाँ से ऑन कर देना है। जिसके बाद आपको यहाँ पर एक लाइन देखने को मिल जाएगी, इसकी मदद से आप बहुत कुछ कर पाओगे। जैसे ही आप इसको ओपन करते हो कुछ एप्लीकेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। अगर आप इनमें से चाहें तो किसी को रिमूव कर सकते हैं, किसी को बाद में चाहे तो ऐड भी कर सकते हैं। प्लस के आइकन पर जाने के बाद किसी भी एप्लीकेशन को रिमूव करने के लिए यहाँ से आप रिमूव कर सकते हो। ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पर क्लिक करके आप बाद में इसको इस तरह से ऐड भी करा सकते हो। जो भी एप्लीकेशन ऐड आपने किए हुए हैं उनको जब आप इस तरह से ओपन कराओगे वो आपका फ्लोटिंग विंडो के अंदर ओपन हो जाता है। बाद में चाहे तो इस तरह से क्लिक करके आप इसको रिसाइज भी कर सकते हैं। इस फोन में आपको मेमोरी एक्सटेंशन का फीचर भी देखने को मिल जाता है। जितनी जीबी का रैम है उतनी जीबी का रैम और भी इस फोन के अंदर आप प्लस कर सकते हो। तो इस फीचर को ऑन करने के लिए फोन की सेटिंग में जाने के बाद यहाँ से स्क्रॉल कर लीजिए। एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है मेमोरी एक्सटेंशन, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। अगर आपको दो जीबी बढ़ाना है, चार जीबी या फिर छह जीबी, उस पर क्लिक करके फोन को एक बार ही स्टार्ट करना पड़ेगा। फोन का रैम रैम मेमोरी आपका प्लस हो जाता है। यहाँ से एक स्टेप वापस आने के बाद बहुत सारे आपको शॉर्टकट्स वगैरह यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, जिनको आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हो। शॉर्ट जेस्चर एंड शॉर्टकट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है पावर ऑन ऑफ पर गूगल असिस्टेंट सेलेक्ट किया हुआ। तो यहाँ पे आप इस तरह से चाहें तो इसको चेंज भी कर सकते हैं। अगर आप इसको ऑफ कर देंगे तो आप इस फोन को पावर बटन से स्विच ऑफ रीस्टार्ट वगैरह कर सकते हो। वापस आने के बाद आपको टेक स्क्रीनशॉट का फीचर भी मिल जाता है। आप थ्री फिंगर से स्क्रीनशॉट नहीं लेना चाहते तो उसको बंद कर सकते हैं। वॉल्यूम डाउन से अगर नहीं लेना चाहते उसको भी आप डिसेबल कर सकते हैं। फोन के अंदर आपको वर्टिकल स्क्रीनशॉट लेने का भी फीचर देखने को मिल जाएगा, जिसमें आप अपने हिसाब से स्क्रीनशॉट को सेलेक्ट करते हैं। चाहे तो इससे भी आप चाहें तो डिसेबल कर सकते हैं। लॉन्च कैमरे का फीचर देखने को मिल जाता है, जिसमें आप वॉल्यूम डाउन से इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इस फोन के जो स्क्रीन और लॉक्स है उससे भी डिसेबल कर सकते हैं। ये भी आपको फीचर मिल जाता है। कहाँ से आपको ऑन करना है वो आप अपने हिसाब से इसको सेलेक्ट कर पाओगे। यहाँ पे आपको टॉर्च ऑन ऑफ का फीचर भी देखने को मिल जाता है, जिसको अगर आप ऑन कर देते हो तो कभी भी आपको फ्लैश लाइट ऑन करनी है लॉक स्क्रीन से तो दो बार आपको पावर बटन प्रेस करना है। तो अब आप देखोगे फोन की फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। इसी तरह से आप इसको बंद कर सकते हैं, इसी तरह से इसको आप ऑन भी कर सकते हैं। आपको अगर ऑन करना है तो इस फीचर को यहाँ से आके ऑन कर सकते हैं। फोन पे आपको साइड फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है, तो इसके ऊपर डबल टैप कराकर फोन का कैलकुलेटर आप ओपन कर पाओगे, जिसके लिए आप यहाँ पे डबल टैप पर क्या सेलेक्ट करना चाहते हैं वो आपको डिफरेंट फीचर देखने को मिल जाएंगे, जिनमें आपको अलग अलग फीचर मिलते हैं। कोई भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं तो उसके ऊपर क्लिक करके आप वापस चले जाइए, आपका वही शॉर्टकट यहाँ पर ऐड हो जाता है। इस फोन के अंदर आपको सेकंड स्पेस का फीचर भी देखने को मिल जाता है, जिसमें सभी एप्लीकेशन आपके एक साइड में अलग क्रिएट हो जाएंगे। ऐसे मान के चलिए आप एक फोन के अंदर दो फोनों का यूज कर रहे हैं, तो सिंपल आपको इसका यूज करने के लिए फोन की सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल करने पर एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करना होता है। यहाँ पर आपको सेकंड स्पेस का फीचर देखने को मिल जाएगा। इसके ऊपर टर्न ऑन पर क्लिक करके आप कोई भी यहाँ पे प्राइवेसी लॉक वगैरह सेटअप कर सकते हैं। पर यहाँ पे एक अच्छा फीचर ये देखने को मिलता है, जो भी आप सेकंड स्पेस बना रहे होते हैं उसमें आपका डेटा बिल्कुल अलग रहेगा। फर्स्ट स्पेस में हम जो भी यूज कर रहे हैं उसका डेटा आपका बिल्कुल अलग रहेगा। इस फोन में इस फोन की वाईफाई के साथ आप इस फोन का हॉटस्पॉट भी एक साथ यूज कर सकते हो, जिसके लिए आपको वाईफाई ऑन करने के बाद हॉटस्पॉट भी ऑन कर लेना है। मतलब कभी भी इसका डाटा इसकी मदद से किसी और को शेयर करना है तो बहुत आसानी से अपने फोन की हॉटस्पॉट ऑन कराकर किसी को भी इसका डाटा यहाँ पर शेयर कर सकते हैं। इस फोन में आपको डार्क मोड का फीचर भी देखने को मिल जाता है, जिसको सेट करने के लिए फोन की सेटिंग में जाने के बाद यहाँ से स्क्रॉल करने पर आपको डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस पर क्लिक करना पड़ेगा, या आप डार्क मोड को डायरेक्टली सेलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद आपको डार्क मोड सेटिंग भी शो हो जाएगी। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप अपने हिसाब से इन एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं जिसमें आप डार्क मोड यूज करना चाहते हैं। तो यहाँ पे आपको ये भी फीचर देखने को मिल जाएगा, किसी एप्लीकेशन के अंदर ही केवल डार्क मोड यूज करना हो तो वो आप इस फोन के अंदर कर सकते हो। यहाँ पे आपको कलर का फीचर भी देखने को मिल जाता है, जिसमें आप डिस्प्ले कलर को चेंज कर सकते हो, स्टैंडर्ड एंड यहाँ पर स्टैंडर्ड के लिए भी देखने को मिल जाता है एंड विविड के लिए भी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये कुछ अमेजिंग फीचर्स फोन के अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं जिनके बारे में आज इस वीडियो में आपके साथ शेयर कर चुके हैं। आशा करते हैं फ्रेंड्स आपको ये वाला वीडियो काफी अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.